हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। आज हम लुसेंट के 1000 क्वेश्चन लाए हैं, ऑब्जेक्टिव वन लाइनर, जो हम किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जी के जी एस जिसमें जिस भी एग्ज़ाम में आते हो उसके लिए। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, वीडियो अच्छी लगे तो please like share and subscribe my channel. आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध ने भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? बोध गया में। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी दयानंद ने। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? गुरुमुखी। भारत की भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? कन्याकुमारी। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? अरुणाचल प्रदेश में। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? मधुमेह। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? आसाम। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? Vitamin C. भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिक। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? चीन में। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति। रतौंधी किस बीमारी की कमी से, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin A. पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तमिलनाडु। कागज का आविष्कार चीन में हुआ और पहली बार जो कागज की मुद्रा थी वो भी चीन में ही बनी थी। गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? पंजाब के। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? जॉन लोगी बियर्ड ने। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान। अब रजिया सुल्तान के पिता कौन थे ये आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? गलफड़ों के। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? भगत सिंह ने। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ? 1919 ईस्वी अमृतसर में। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ो छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? फॉरवर्ड ब्लॉक की। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को। सांडस की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? फॉरवर्ड ब्लॉक की। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को। सांडस की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? मंगल पांडे ने। भारत की सबसे पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? संतोष यादव। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? राजा राम मोहन राय द्वारा।
स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? दयानंद सरस्वती ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने। वास्को डिगामा भारत कब आया? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। वास्को डिगामा कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का। हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में। सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना, किस सिख गुरु को माना जाता है? गुरु नानक को। सिखों की पहली, सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार पटेल को। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? विजय घाट। महाभारत के रचयिता कौन है? महर्षि वेदव्यास। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? चाणक्य और कौटिल्य ने। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? लाल बहादुर शास्त्री ने। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की। स्वामी दयानंद का मूल नाम मूल शंकर था। वेदों की ओर लौटो का नारा दयानंद सरस्वती ने दी है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की है। वास्को डिगामा भारत चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया। वास्को डिगामा पुर्तगाल का रहने वाला था। हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में है। सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? गुरु नानक को। सिखों की प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार पटेल को। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? विजय घाट। महाभारत के रचयिता कौन है? महर्षि वेदव्यास। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? चाणक्य कौटिल्य ने। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया है? लाल बहादुर शास्त्री ने। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आठ मई को। सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? जापान। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आठ मार्च को। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। ओणम किस राज्य की प्रसिद्ध त्यौहार है? केरल। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? 1911 में। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? गंगा डॉल्फिन। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? कमल।
भारत की राष्ट्रीय पेड़ बरगद है और राष्ट्रीय खेल हॉकी है। भारत के झंडे, भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना होता है? तीन अनुपात दो। भारत का राष्ट्रीय राष्ट्रगान किसने लिखा? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रगीत कौन सा है? वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रगीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? शक संवत। राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी है? बावन सेकंड। रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? हेनरी बेकरल ने। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? हृदय से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? पीयूष ग्रंथि को। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? हीरा। एक्सरे का आविष्कार किसने किया? रॉन्टजन ने। कार्बन का सर्वाधिक रूप हीरा। एक्सरे का आविष्कार रॉन्टजन ने किया। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तांबे का। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? काला। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने। दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? राजघाट। भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली? बम्बई, वर्तमान मुंबई से थाने तक। भारत में पहली भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? कोलकाता। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ? अठारह सौ तिरपन में। भा, भा, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा उन्नीस सौ चौरासी में। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? श्रीमती सुचेता कृपलानी। भारत के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? 24 अक्टूबर 1945 को। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? त्रिग्वेली। इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश सदस्य हैं? एक सौ तिरानवे। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य होते हैं? पंद्रह। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश अस्थायी सदस्य हैं? पाँच। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? The Hague, Holland में। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? बान की मून। संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? श्री अटल बिहारी वाजपेयी। संयुक्त।
संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? दो वर्ष के लिए। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानबेवा सदस्य कौन सा देश बना? दक्षिण सूडान। किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? विटामिन के। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया? अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? चार वर्ष बाद। सन 2016 में, ये थोड़ा प्रीवियस ईयर का बुक है, सन 2016 में ओलंपिक कहाँ खेले गए? रियो डी जेनेरो में। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया गया? 10 दिसंबर को। हरियाणा की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? मुर्राह। प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? गुड़गांव। विशाल हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? राव वीरेंद्र सिंह ने। हरियाणा का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है? चौवालीस हजार दो सौ बारह। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। किस देश की स्थलीय सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? चीन। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? तूफान का। भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? थार। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? आसाम। बैरोमीटर पठन में तेजी से गिरावट तूफान का सूचक है। भारतीय मरुस्थल का नाम थार है। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य आसाम में है। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? शिप्रा। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? चांदी। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? मीथेन। स्वतंत्रता मेरे जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसने कहा था? लोकमान्य तिलक ने। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितने अवधि के लिए किया जाता है? छह वर्ष के लिए। हिंदी की लिपि कौन सी है? देवनागरी। हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? दुग्ध मेघला या मिल्की वे। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? उदंत मार्तंड। तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? अवधी।
हरियाणा के राज्य कवि कौन कहलाते हैं? उदय भानु हंस। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहाँ से हुई? एथेंस यूनान में अठारह सौ छियानवे में। भारत के किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? हॉकी। भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहाँ और कब जीता था? 1980 मास्को में। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? चार वर्ष के बाद। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लुसाने, स्विट्जरलैंड में। सन 2012 में ओलंपिक कहाँ हुए? लंदन में। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लुसाने, स्विट्जरलैंड। 2012 में लंदन में ओलंपिक खेल हुए। ओलंपिक ध्वज में पांच गोले होते हैं। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? Michael Phelps. सन 2020 में ओलंपिक कहाँ खेले गए? टोक्यो, जापान में। 2012 में ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से। भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? सन 1900 में। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन है? Karnam Malleswari. Back to the Vedas, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? महर्षि दयानंद ने। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की? श्यामलाल गुप्त गुप्ता पार्षद ने। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होता है? कैल्शियम की। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? गुर्दे द्वारा। एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला प्रोफेसर अमर्त्य सेन को। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस वाद्य यंत्र में, में के वादन में विख्यात रहे? शहनाई। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? सी राजगोपालाचारी। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया? रूस। अंतिम गवर्नर जनरल भारत के सी राजगोपालाचारी। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से हुआ? रूस। उत्तरी ध्रुव के भारत उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? हिमाद्री। विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? जापान की जुन जुनको तबाई। पीलिया किस अंग का रोग है? यकृत या लीवर। द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? पास्कल के नियम से।
क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? मैग्नीशियम। एलपीजी गैस में क्या होता है? ब्यूटेन। किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया? उपगुप्त। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? अकबर। अमृतसर की स्थापना किसने की? गुरु रामदास ने। गद्दर पार्टी का संस्थापक कौन था? लाला हरदयाल। सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की? गुरु अंगद देव ने। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की? मोहम्मद बिन तुगलक ने। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ इक्यावन में। चीनी यात्री हेंग शोंग ने किस विद्यालय में अध्ययन किया? नालंदा में। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? ओ। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ छह। सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? Vitamin D. सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की? मोहम्मद बिन तुगलक ने। प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ हुई। चीनी यात्री हेंग शोंग ने नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता है? ओ। मनुष्य के शरीर में दो सौ छह हड्डियां होती हैं। सूर्य के प्रकाश से विटामिन डी प्राप्त होता है। मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया रोग होता है। टेलीफोन का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया है। प्रकाश की गति कितनी होती है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया? कॉपरनिकस ने। प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? खगोलीय दूरी से। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? अमृतसर में। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद में। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? दिल्ली में। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? मुंबई में। इंडिया गेट कहाँ स्थित है? नई दिल्ली। ताजमहल आगरा में। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई? सिंगापुर में। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पाँच सितंबर को। खेल दिवस उनतीस अगस्त को। किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद के। पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। करो या मरो का नारा दिया था महात्मा गांधी ने। जय हिंद का नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। वेदों की ओर लौटो का नारा दयानंद सरस्वती ने। इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था।
मारो फिरंगियों को नारा मंगल पांडे ने दिया था। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है का नारा किसने दिया था? राम प्रसाद बिस्मिल ने। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा है? राजा राम मोहन राय का। रामकृष्ण मिश-, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 2 अक्टूबर। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? मोहनदास करमचंद गांधी। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन है? महात्मा गांधी। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत रत्न। फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? दादा साहब फाल्के पुरस्कार। भारत के सर्वोच्च वीरता पदक का नाम बताएं। परमवीर चक्र। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को। कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? यूरी गिर्गिन, रूस के। चंद्रमा पर कदम रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? नीला नील आर्मस्ट्रांग। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? राकेश शर्मा। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है और इसे कब छोड़ा गया? आर्यभट्ट, सन 1975 में। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? बान की मून। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय राकेश शर्मा। भारत की प्रथम उपग्रह का नाम आर्यभट्ट, सन 1975 में इसे छोड़ा गया। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव बान की मून थे, अब है, अब अभी कौन है वर्तमान में, ये आप एक बार सर्च कर लीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? आयोडीन की कमी से। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? अग्नाशय। डुरंड कप का संबंध किस खेल से है? फुटबॉल। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं की मान्यता दी गई है? 22। चीन की मुद्रा युआन है। रेड क्रॉस के संस्थापक हेनरी डुनांट हैं।
हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग है एनीमिया। भारत की कोकिला सरोजिनी नायडू को कहा जाता है। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवानी शुरू की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? मदन मोहन मालवीय। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? चाणक्य कौटिल्य। चाणक्य को ही कौटिल्य भी बोलते हैं। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? कन्याकुमारी। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? काठमांडू, नेपाल। दक्षेस के कितने देश सदस्य हैं? आठ। भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? सात हजार पाँच सौ सोलह। दक्षेस का मुख्यालय नेपाल काठमांडू में है। दक्षेस के कितने देश सदस्य हैं? आठ है। भारत की तटरेखा की लंबाई सात हजार पाँच सौ सोलह है। विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादक उत्पादन किस देश में होता है? भारत में होता है। ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया? शेरशाह सूरी ने। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी। विटामिन सी की कमी से कौन सी रोग होती है? स्कर्वी। दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? Vitamin C. विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स। विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता, विटामिन के। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? बांझपन। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल। वसा में घुलन घुलनशील विटामिन है ए और ई। ए डी ई के ये सारे हैं, बट यहाँ पे सिर्फ ए और ई सबमिट किया है। साधारण नमक का रासायनिक नाम है एन ए सी एल। हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम है नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ। धवन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तांबा और जस्ता। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? Vitamin D. नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? कॉर्निया का। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन ट्वेल्व में। कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? अस्थि मज्जा में। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को।
बाय मिस्टेक एक क्वेश्चन हट गया, एक पेज हट गया, बट कोई नहीं, मैं जब पीडीएफ टेलीग्राम पे सेंड करूँगी ना, वहाँ आप लोग देख लीजिएगा। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त था? 370, अब नहीं है। कोई विधायक किन, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया। हैदराबाद किस नदी पर बसा है? मूसी। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश मैक्सिको। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? Vatican City. स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ता है? भूमध्य सागर और लाल सागर को। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ता है? प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर। भारत के संघीय क्षेत्र दादरा और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? सिलवासा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। फूलों की घाटी किस राज्य में है? उत्तराखंड। वर्ष 2011 में नवनिर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी कौन सी है? जुबा। फूलों की घाटी किस राज्य में है? उत्तराखंड में। वर्ष 2011 में नवनिर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी जुबा है। योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। आईने अकबरी के लेखक अबुल फजल हैं। होपमैन किस होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? टेनिस। देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? चितरंजन दास। अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती हैं? 24। भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी? राजा हरिश्चंद्र। सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपिज। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर, जांघ की। मानव शरीर में कितनी पेशियां हैं? छः सौ उनतालीस। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? 120 दिन। जंग लगने से बचने बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहते हैं? जस्तीकरण या गैल्वीकरण। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? यकृत। भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ स्थित है? डिगबोई, असम में। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? विज्ञान के क्षेत्र में। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया? कुली कुतुब शाह ने। अंग्रेज द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया गया? सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में।
श्वेत क्रांति का संबंध किस किससे है? दूध से है। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? Fairy Queen. भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई? चीनी आक्रमण के समय 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। भारत के भाषा, भारत के भाषा के आधार बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। भारत पर हमला करने वाला पहला मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, 712 ईस्वी में। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया कौन था? मेगास्थनीज। श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? सिलोन। विटामिन की खोज किसने की? फंक ने। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु होती है? आयरन, क्रोमियम और निकिल की। कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? कॉपर और टीन की। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया? अठारह सौ तिरानवे में। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल 1919 को। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? 21 जून को। महात्मा महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में। साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज किस नेता की मृत्यु हो गई थी? लाला लाजपत राय की। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम सिद्धार्थ था। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? छोटी आंत में। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया? तांबा का। बॉल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? पृष्ठीय तनाव। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? शहतूत। राजस्थान में खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबे के लिए। आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो please like, share and subscribe my channel. पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? शुक्र। मनुष्य की आंख में किसकी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना पर। सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का संचरण किस विधि के द्वारा होता है? विकिरण। डीएनए की द्विगुणित द्विगुणित कुंडली का पता किसने लगाया? वाटसन और क्रिक ने। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है? डेसिबल में। मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है? एपीकल्चर। किसी वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को क्या कहा जाता है? Home page. गाड़ियों के पीछे क्या दृश्य देखने के लिए, गाड़ियों के पीछे का दृश्य देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? उत्तल। सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? 332 मीटर प्रति सेकंड। वह एकमात्र ग्रह कौन सा है जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की दिशा में घूमता है? शुक्र। सूर्य में कौन सा गैस, सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी है? हाइड्रोजन।
पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह है शुक्र। सौरमंडल की आयु कितनी है? 4.6 अरब वर्ष। कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? हेली पुच्छल तारा। सौरमंडल की आयु कितनी है? 4.6 अरब वर्ष। कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? हेली पुच्छल तारा। पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी कितनी है? 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लेता है? 500 सेकंड। मिनट में पूछे तो 8.3 मिनट। भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब और कहाँ किया था? चौदह मई सत्रह, चौदह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को पोखरण, राजस्थान में। कंप्यूटर के जिस भाग को हम स्पर्श करते हैं वह कहलाता है हार्डवेयर। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? रेडॉन। मोनोजाइट मोनेजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? थोरियम। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? थायराइड। संसार का विशालतम स्तनधारी कौन सा है? व्हेल मछली। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? लैंडस्टेनर ने। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क कौन सा है? बॉक्साइट। पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? स्पुतनिक वन। किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? डायनेमो। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहलाती है? रैम। रैम का फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी। रिएक्टर पैमाने द्वारा मा, क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता। भूपटल में सबसे अधिक कौन सी धातु है? एल्यूमिनियम। किस ग्रह को सांध्य का तारा कहते हैं? शुक्र को। वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्षोभमंडल कहते हैं। पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में कितना समय लगता है? चार मिनट। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बनता है? जिप्सम से। मछलियाँ किसकी सहायता से सांस लेती हैं? गलफड़ों से। हरे पौधे द्वारा भोजन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण। दूध से क्रीम किस प्रक्रिया से बनाई जाती है? अपकेंद्रीय बल। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है। किसे सीमांत गांधी कहा जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खां को। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ग्रीनलैंड। स्वतंत्र भारत का प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? कपास। कौन सा विदेशी आक्रमणकारी कोहिनूर हीरा एवं मयूर सिंहासन लूटकर अपने साथ स्वदेश ले गया? नादिर शाह। भारत में सबसे पुरा, पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अरावली पर्वतमाला। धरती के तल का लगभग कितने प्रतिशत पानी है? इकहत्तर प्रतिशत। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? बांग्लादेश। हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? कोसी नदी को।
गैस सिलेंडरों से गैस लीकेज का पता लगाने के लिए उसमें किस गंध युक्त पदार्थ को मिलाया जाता है? इथाइल मरकेप्टन का। वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? नाइट्रोजन का। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? ओडिशा। किस देश से अलग होकर वर्ष 1971 में बांग्लादेश का निर्माण हुआ था? पाकिस्तान का। कंप्यूटर भाषा में W W dot W W W का ट्रिपल डब्ल्यू का अर्थ है वर्ल्ड वाइड और वेब। एक किलो बाइट केबी में कितना बाइट होता है? एक हज़ार बाइट। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? जवाहरलाल नेहरू ने। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? बटुकेश्वर दत्त। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? 1940 में। कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? एनी बेसेंट ने। किस एकमात्र भारतीय को अस्त्र शास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला? अमर्त्य सेन को। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके प्रयासों से बनाया गया? ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से। लॉर्ड कैनिंग के ने नवंबर अठारह में कहाँ आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की? इलाहाबाद में आयोजित दरबार में। लॉर्ड वेल लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की? हैदराबाद के निजाम ने। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? गोंड। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। शहीद आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं? भगत सिंह। किस योजना के फलस्वरूप भारत का विभाजन हुआ? माउंटबेटन योजना के फलस्वरूप। जनरल डायर जालियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़े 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 हैं। जनरल डायर की हत्या किसने की? उधम सिंह ने। बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया था? 1905 में गवर्नर लॉर्ड कर्जन द्वारा। भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? हालाँकि अब 25 हो गए, ये पहले का है तो ये 25 हो गए हैं। प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन था? जीवी मावलंकर। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? सच्चिदानंद सिन्हा को। कुचिपुड़ी नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? आंध्र प्रदेश। मोहिनी अट्टम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? केरल। भरतनाट्य नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? तमिलनाडु। कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? केरल। केसर का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? जम्मू कश्मीर। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? दामोदर।
इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी। गांधी जी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले को। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने की ज़िम्मेदारी <clears throat> ज़िम्मेदारी संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग की है? सुरक्षा परिषद। नोबेल पुरस्कार पाने वाला पहला भारतीय नागरिक कौन था? रविन्द्रनाथ टैगोर 1913 में। मिड डे मील योजना की शुरुआत किस वर्ष हुई? 1955 में। मिड डे मील योजना की शुरुआत 1955 में हुई। बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान कौन सा है और इसे किसने लिखा था? अमार सोनार बांग्ला, जो रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी। किस संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं? बयालीसवें। गोताखोर पानी के अंदर सांस लेने के लिए कौन सी गैसों का मिश्रण का ले जाते हैं? ऑक्सीजन और हीलियम गैस का मिश्रण। होम्योपैथी का संस्थापक कौन था? हनीमैन। फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का उपयोग में लाई जाती है? एथिलीन। भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर का पहला माह कौन सा है? चैत्र। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? बांसुरी। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? 25 वर्ष। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? कर्नाटक का। मैकमोहन किन दो देशों के बीच सीमा बनाती है? भारत और चीन। प्याज में खाद्य भाग कौन सा है? तना। श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? बीस बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज। मधुबनी किस राज्य की लोक चित्रकला शैली है? बिहार। विश्व का सबसे ऊँचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? नेपाल। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया? अशोक ने। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? कर्नाटक का। मैकमोहन किन दो देशों के बीच सीमा बनाती है? भारत और चीन। प्याज में खाद्य पदार्थ तना है। श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज है। मधुबनी बिहार की, बिहार राज्य की लोक चित्रकला है। विश्व की सबसे ऊँचा पर्वत शिखर नेपाल में है। कौन सी नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? गोदावरी। निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन डेल्टा कौन सी नदियाँ बनाती हैं? गंगा और ब्रह्मपुत्र।
सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह वाला नगर कौन सा था? लोथल। किसे सितार और तबले का जनक माना जाता है? अमीर खुसरो को। विश्व का सबसे ऊँचा पठार कौन सा है? पामीर या तिब्बत का पठार। योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? हाइड्रोजन। इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय कौन था? मिहिर सेन। इंग्लिश चैनल पार करने वाला पहला भारतीय मिहिर सेन है। एक अश्व शक्ति कितने वाट के बराबर होती है? सात सौ छिहत्तर वाट के बराबर। पानी की बूंदों के गोल गोल होने का क्या कारण है? पृष्ठीय तनाव। मानव निर्मित प्रथम रेशा कौन सा है? नायलॉन। स्पष्ट प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच की दूरी होनी चाहिए सत्रह मीटर। किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? निर्वात। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? बैगनी। वाहनों की हेडलाइट में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल। आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों दिखाई देते हैं? प्रकाश के अपवर्तन के कारण। प्राथमिक रंग किसे कहा जाता है? लाल, हरा और नीला को। वायुयानों के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? हीलियम। टाका धातु का टाका धातु या सोल्डर में किस धातु का मिश्रण होता है? टीन एवं सीसा का। ग्लूकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? आंख। विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? वेलेंटाइना तेरेस्कोवा। और origin of species by natural selection पुस्तक के लेखक कौन थे? Charles Darwin. सिनेबार किस धातु का अयस्क है? पारा एवं मरकरी। कौन सा यंत्र दूध में पानी की मात्रा मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? लैक्टोमीटर। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? नाभिकीय संलयन पर। पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? Vitamin B three. Pellagra रोग विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? विटामिन डी की। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर। मनुष्य के शरीर का तापक्रम कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस या अंठानवे पॉइंट चार फ़ारेनहाइट। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? डायोप्टर। कंप्यूटर की आईसी चिप किस पदार्थ की बनी होती है? सिलिकॉन की। पास्कल किसकी इकाई है? खगोलीय दूरी की। पानी का घनत्व अधिकतम किस तापमान पे होता है? फोर डिग्री सेल्सियस पे। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। मनुष्य मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसेपियंस। ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले प्रथम भारतीय थे दादा भाई नौरोजी। भारत के किस राज्य में चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? पश्चिम बंगाल। भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ है? पुष्कर।
भारत में ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर पुष्कर राजस्थान में है। पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? रेबीज या हाइड्रोफोबिया। राजस्थान का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति। दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला व्यक्ति कौन है? Madam Curie, madam Marie Curie. SAARC या दक्षेस का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू, नेपाल में। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति। दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम व्यक्ति मैडम मैरी क्यूरी। सार्क का, सार्क या दक्षेस का मुख्यालय काठमांडू, नेपाल में है। प्रथम परमवीर चक्र विजेता मेजर सोमनाथ शर्मा है। राष्ट्र, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? सरोजिनी नायडू। सन अठारह सौ सन उन्नीस सौ तिरासी की विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट के कप्तान कौन थे? कपिल देव। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? बारह। नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? 1901 में। बांग्लादेश की मुद्रा कौन सी है? टका। रामायण किसने लिखी है? महर्षि वाल्मीकि ने। भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश। पायोरिया रोग किस, पायोरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? पायरिया रोग दांत या मसूड़े। नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? गोदावरी। राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश। जापान की मुद्रा कौन सी है? एन। इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? देहरादून। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला कौन है? बछेंद्री पाल। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? टेनिस से। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली भारतीय महिला कौन है? संतोष यादव। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? टेनिस से। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली भारतीय महिला संतोष यादव। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कब तक अपने पद पर रहता है? पैंसठ वर्ष की आयु तक। संसद का सदस्य, संसद का उच्च सदन कौन सा है? राज्यसभा। पंचतंत्र के लेखक विष्णु शर्मा। सन उन्नीस सौ चौवन में, सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ भारत चीन समझौता किस नाम से जाना जाता है? पंचशील समझौता। सन 2010 में फुटबॉल विश्व कप किस देश ने जीता था? स्पेन ने। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? पूना के पास खडवाला, खडकवासला में।
डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक किसने लिखी? जवाहरलाल नेहरू ने। एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। भारत की पहली बार जनगणना कब हुई? अठारह सौ बहत्तर में। डबल फॉल्ट शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? टेनिस में। भारतीय सेना, भारतीय थल सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष कौन थे? जनरल के एम करियप्पा। लाई हरोबा किस राज्य का लोक नृत्य है? मणिपुर। भारत के किस राज्य में में रबर का सबसे अधिक उत्पादन होता है? केरल। कोलकाता किस नदी के किनारे है? हुगली। पौधों में जीवन होता है, यह भारतीय वैज्ञानिक ने बताया था जगदीश चंद्र बसु ने। महात्मा गांधी द्वारा साबरमती आश्रम कहाँ स्थापित किया गया? अहमदाबाद में। कोलकाता किस नदी के किनारे है? हुगली। पौधों में जीवन होता है किस भारतीय वैज्ञानिक ने बताया? जगदीश चंद्र बसु ने। महात्मा गांधी द्वारा साबरमती की स्थापना अहमदाबाद में की गई। मनुष्य के शरीर में कितने गुणसूत्र होते हैं? तेईस जोड़े या छियालीस। चंद्र ग्रहण कब लगता है? पूर्णिमा में। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? 8 अगस्त 1942। मनुष्य के शरीर का मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? 80 से 120 मिमी। उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? 22 दिसंबर। रामचरितमानस किसने लिखी? तुलसीदास ने। प्रथम एशियाई खेल कब और कहाँ आयोजित किए गए? मई उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में। वायुमंडलीय दाब किस यंत्र से मापा जाता है? बैरोमीटर। हरियाणा का पहला महिला विश्वविद्यालय कौन सा है और कहाँ है? भगत फूल महिला भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय, खानपुर कला, सोनीपत। टेस्ट मैचों की एक पारी में सभी देशों विकेट लेने वाला भारतीय कौन है? अनिल कुंबले। टेस्ट मैच की एक ही पारी में सभी दसों विकेट लेने वाले भारतीय कौन है? अनिल कुंबले। सन 2018 में फुटबॉल विश्व कप कहाँ होगा? रूस में। संसार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन। राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? दो। सर्वग्राही सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? ए ए बी। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? 1920 में। पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल में प्रयुक्त होता है? हॉकी में। भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? लोकसभा। सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? गुरु नानक देव ने। भारत में जनगणना कितने वर्षों बाद होती है? दस वर्ष।
मेघदूत किसकी रचना है? कालिदास की। भारत की स्वतंत्रता स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन था? क्लेमेंट एटली। एक्जिमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? त्वचा। स्काउट एंड गाइड संस्था की स्थापना किसने की थी? रॉबर्ट बाडेन पॉवेल ने। संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर। पेनल्टी किक किस खेल में प्रयुक्त होता है? फुटबॉल। रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? साहित्य। भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? उन्नीस सौ इकसठ में। भारत की भारत भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जो इलाहाबाद से गुजरती है। मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन कौन थे? विनोबा भावे। 500 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। वीडियो अच्छी लग रही है तो please like share and subscribe my channel. कोशिश किया जा रहा है हज़ार कंप्लीट कर दें। ओ my God. स्वांग किस राज्य की लोक नृत्य कला है? हरियाणा। भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? पच्चीस अब हो गए, ये पहले का डाटा है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर द्वितीय। तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला पहला विश्व, विश्व का पहला देश कौन सा है? भूटान। गोदान की रचना मुंशी प्रेमचंद ने की। स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से फैलती है? एच वन एन वन से। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? पच्चीस जनवरी को। भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? राष्ट्रपति। किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया? बयालीसवें। नमक कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया? सविनय अवज्ञा आंदोलन। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? सदस्य कौन उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? संसद सदस्य। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़ में। विश्व का सबसे लंबा 9438 किलोमीटर रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन जो रूस में है, किन दो शहरों को जोड़ता है? तो ये सेंट पीटर्सबर्ग से व्लादिवोस्तोक को जोड़ता है। अमरकंटक किस नदी का उद्गम स्थल है? नर्मदा। भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? राजस्थान।
अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में पहला कारखाना कहाँ लगाया? सूरत, गुजरात में। आईने अकबरी पुस्तक किसने लिखी? अबुल फजल ने। बुली शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? हॉकी। उड़न परी किसे पुकारा जाता है? पीटी उषा को। झीलों की नगरी कौन सा शहर कहलाता है? उदयपुर। आर्य समाज की स्थापना कब और कहाँ की गई? मुंबई में उन्नीस सौ अठारह सौ पचहत्तर में। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है। शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह नवंबर को। शिक्षा दिवस ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है और शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को। इस पर आप ध्यान दीजिएगा, अक्सर मिस्टेक हो जाता है। किसके जन्मदिन को शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं? भारत के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के जन्मदिन को। भामा भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ट्रॉम्बे, मुंबई में। सन 1928 के बारदोली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने। मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? बाबर ने। भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी? किरण बेदी। कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? उत्तर प्रदेश। टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी है? श्रीरंगपट्टनम। चाइना मैन शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? क्रिकेट। सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? हीरा। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? अल्फ्रेड नोबल ने। बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? शहनाई। ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? फ़िल्म। एड्स एड्स का पूर्ण विस्तार क्या होगा? Acquired immuno deficiency syndrome. Jallianwala Bagh में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? Michael O'Dwyer. पटना का प्राचीन नाम क्या था? पाटलिपुत्र। दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया? मुगल बादशाह शाहजहां ने। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? पटियाला में। आगा कप किस खेल से संबंधित है? हॉकी से। बांदीपुर अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक। भाप इंजन का आविष्कार किसने किया? जेम्स वाट ने। रेडियो का आविष्कार किसने किया? इटली वासी इटली निवासी मार्कोनी ने। भा, किस भारतीय राज्य की राजभाषा अंग्रेजी है? नागालैंड। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? बदरुद्दीन तैयब जी। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। संसार की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है? श्री माओ भंडारनायके।
हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? कांस्य युग से। दीन-ए-इलाही धर्म किस मुगल शासक ने चलाया? अकबर ने। उगते और डूबते समय सूर्य लाल क्यों प्रतीत होता है? क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सात। भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर। चेचक के टीके की खोज किसने की? एडवर्ड जेनर ने। रेबीज के टीके की खोज किसने की? लुई पाश्चर ने। दूध से दही किस जीवाणु के कारण बनता है? लैक्टोबैसिलस। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? नाभिकीय विखंडन। विद्युत धारा की इकाई कौन सी है? एम्पियर। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? पोटेशियम। पेनिसिलिन की खोज किसने की? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। मलेरिया की दवा कुनीन किस पौधे से प्राप्त होती है? सिनकोना से। संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? रेफ्लेशिया। सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। संसार में सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? हमिंग बर्ड। मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया? कुत्ता को। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखता है? काला। एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या होगा? Automated teller machine. संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? राष्ट्रपति। एलबीडब्ल्यू किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट। वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है? ओजोन। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? अजमेर में। सम्राट अशोक ने किस युग के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया? कलिंग युद्ध। भारत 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 का केंद्रीय बैंक कौन सा है? भारतीय रिजर्व बैंक। सालारजंग म्यूजियम कहाँ स्थित है? हैदराबाद। भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा? ज्योति बसु, पश्चिम बंगाल। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान बराबर होता है? चालीस डिग्री। कांसा किसकी मिश्र धातु है? तांबा और टीन। दिलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। दिलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। एलपीजी का पूर्ण विस्तार क्या होगा? Liquefied petroleum gas. Gita Rahasya पुस्तक किसने लिखी? बाल गंगाधर तिलक तिलक ने। राज्यसभा के कितने सदस्यों का चुनाव हर वर्ष दो बार हर राज्यसभा के कितने सदस्यों का चुनाव हर दो वर्ष बाद होता है? एक तिहाई। अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? चार वर्ष का। अयोध्या किस नदी के किनारे है? सरयू सरयू नदी के किनारे है। जयपुर की स्थापना किसने की थी? आमेर के राजा सवाई सिंह, सवाई जय सिंह ने।
भारत भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यावन में। डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल। सन 1907 में शुरू किया गया साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? रुडयार्ड किपलिंग को। किसके शासनकाल में मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया? मोहम्मद बिन तुगलक। भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन थे? कालिदास। श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? एक मई को। ओडिसी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? ओडिशा। भाखड़ा भाखड़ा बाँध किस नदी पर बनाया गया है? सतलुज। भारत का क्षेत्रफल कितना है? बस बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम कब गिराया? 6 अगस्त 1945 को। राष्ट्रपति चुनाव में कौन वोट डालता है? संसद राज्य संसद तथा राज्य विधानसभाओं के चुने हुए सदस्य। हरे राम। भाखड़ा बाँध ये तो हो गया। हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? धर्मवीर। उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? देशांतर रेखा। महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की? तीस जनवरी उन्नीस तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को नाथूराम गोडसे द्वारा। भारत में कौन सा अनाज सबसे ज़्यादा खाया जाता है? चावल। थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को। राजस्थान के माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा के मंदिर किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से। हीराकुंड बाँध किस नदी पर बनाया गया है? महानदी। दिल्ली स्थित जामा मस्जिद किसने बनवाई? शाहजहां ने। शांति काल का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार कौन सा है? अशोक चक्र। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? करनाल, हरियाणा में। भगवान बुद्ध द्वारा बनाए भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन बौद्ध धर्म में क्या कहलाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन। वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? आठ अक्टूबर को। पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन और सत्रह सौ इकसठ के तीन ऐतिहासिक युद्ध किस नगर में हुए? पानीपत, हरियाणा में। हाल ही में किस राज्य से अलग करके तेलंगाना राज्य बनाया गया? आंध्र प्रदेश। भारत के पश्चिमी तट पर कौन सा सागर है? अरब सागर। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस, फ्रांस में। कौन कौन चार वर्ष तक अकबर का संरक्षक रहा? बैरम खां। पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? सितार से। पेनाल्टी कॉर्नर का संबंध किस खेल से है? हॉकी से। उत्तरी भारत में सर्दियों में वर्षा का कारण क्या है? पश्चिमी विक्षोभ। देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। रूस की मुद्रा कौन सी है? रूबल। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रसिद्ध बंदरगाह कौन सी थी? लोथल। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव। गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी, जो नेपाल में है। भगवान महावीर जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे? चौबीसवें।
भारत की पहली महिला, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? प्रतिभा पाटिल। कटक किस नदी पर बसा है? महानदी। बाइनरी भाषा में कितने अक्षर होते हैं? दो। लैन का विस्तार क्या होगा? Local area network. Gautam Buddha की मृत्यु कहाँ हुई थी? कुशीनगर में। गोवा पुर्तगाल शासन से कब आज़ाद हुआ? उन्नीस सौ इकसठ में। बक्सर का युद्ध कब हुआ और जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों का बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अधिकार हो गया? सत्रह सौ चौंसठ में। रेगुलेटिंग एक्ट कब लागू हुआ? सत्रह सौ तिहत्तर में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद करके कहाँ भेजा? बर्मा म्यांमार में। गांधी जी दक्षिणी अफ्रीका से भारत कब लौटे? 9 जनवरी 1915 को। भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सातवां। भारत की स्थलीय सीमा कौन सी है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तेईस दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। तिरंगे झंडे को संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय झंडे के रूप में अपनाया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। जनगण मन संविधान को संविधान जनगण मन को संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब घोषित किया? 24 जनवरी 1950 को। खुदा बख्श पुस्तकालय कहाँ है? पटना में है। सत्रह सौ चौरासी में कोलकाता में किसने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? विलियम जोन्स ने। बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर में। किस संविधान संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया? छियासीवा। किस मौलिक अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया? संपत्ति का अधिकार। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा क्या कहलाती है? कर्क रेखा। सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? सात दिसंबर को। भारत पाक सीमा रेखा किन किस नाम से पुकारी जाती है? रेडक्लिफ रेखा। भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ है? बैरन द्वीप, अंडमान निकोबार में। भारत किस भारतीय राज्य की दो राजधानियां हैं? जम्मू कश्मीर। अमेरिका ने कौन सा राज्य अठारह सौ सड़सठ में रूस से खरीदा था? अलास्का। विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तीन दिसंबर को। होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? टेनिस टेनिस से। नवगठित तेलंगाना राज्य का पहला मुख्यमंत्री कौन है? चंद्रशेखर राव। भारतीय श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी है? मन्नार की खाड़ी।
अरावली पर्वत की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। किस देश की सीमा सबसे बड़ी है? कनाडा। किस देश की स्थल सीमा सबसे बड़ी है? चीन। म्यांमार वर्मा की मुद्रा कौन सी है? क्यात। मौसम संबंधित परिवर्तन वायुमंडल की किस परत में होते हैं? क्षोभमंडल। संसार का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? दक्षिण चीन सागर। गौतम बुद्ध द्वारा उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग की घटना क्या कहलाती है? महाभिनिष्क्रमण। भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? राष्ट्रीय विकास परिषद। भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल और भूटान से मिलती है? सिक्किम। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? सिक्किम। 1912 में अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया? मौलाना अब्दुल कलाम। महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में थे? कनिष्क। भारत में मेट्रो पुरुष कौन कहलाते हैं? श्रीधरन। भारत की स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? जेबी कृपलानी। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? 1916 में। पानीपत का तीसरा युद्ध किनके बीच हुआ? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच। आरबीआई के नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता कितने समय तक होती है? तीन माह। सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? एन एच सेवन बनारसी से। संगमरमर किसका परिवर्तित रूप है? चूना पत्थर का। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन स्थगित कर दिया? असहयोग आंदोलन। केरल के तट को क्या कहते हैं? मालाबार तट। जेद जेद अवेस्ता किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? पारसी। भारत का राष्ट्रीय गान सबसे पहले गाया गया था 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में। पानी का रासायनिक सूत्र है एच टू ओ। प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ कौन सा है? हीरा। समुद्र जल में लवण की औसत मात्रा कितनी होती है? 3.5 परसेंट। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया 326 बीसी में। भारत का संविधान कितने समय में तैयार हुआ? दो साल ग्यारह माह अठारह दिन। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए? अमेरिकी संविधान से। संविधान की किस धारा के अंतर्गत राज्यपाल किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करता है? धारा तीन सौ छप्पन। प्रोटीन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। भारत के प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किए गए? तारापुर। शांति निकेतन की स्थापना किसने की? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ? उन्नीस सौ उनहत्तर में।
अर्थशास्त्र नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में स्टार्ट हुआ। गौतम बुद्ध द्वारा देह त्याग की घटना महापरिनिर्वाण कहलाती है। प्रथम बौद्ध काउंसिल कब, कहाँ और किसके शासनकाल में हुआ? चार सौ तिरासी बीसी राजगृह अजातशत्रु के काल में हुआ। सूर्य के सतह का तापमान कितना होता है? लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस। सवाना घास के मैदान किस महाद्वीप में है? अफ्रीका। किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई? तिहत्तरवें। राष्ट्रपति यदि इस्तीफा देना चाहे तो किसे सौंपेगा? उपराष्ट्रपति को। किस राज्य में लोकसभा की सर्वाधिक सीटें हैं? अस्सी उत्तर प्रदेश में। महावीर का जन्म कहाँ हुआ? कुंडग्राम वैशाली में। चौथी बौद्ध काउंसिल कब, कहाँ और किसके संरक्षण में हुआ? अंठानवे एडी में कुंडलवन कश्मीर कनिष्क के संरक्षण में। पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने कोण पर झुकी हुई है? साढ़े तेईस डिग्री। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? इक्कीस परसेंट। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा zero point zero three percent है। ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? एक पॉइंट छः सौ छिहत्तर मीटर। भारत में पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ कहाँ लगता है? सोनपुर, बिहार। अड़तीसवीं पैरेलल किन दो देशों को बांटती है? उत्तर और दक्षिण कोरिया को। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा zero point zero three percent. Ashtadhyayi किसने लिखी है? पाणिनि ने। बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का। तीसरी बौद्ध काउंसिल कब, कहाँ और किसके संरक्षण में हुई? 250 बीसी में पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में। त्रिपिटक किस धर्म ग्रंथ, किस धर्म के ग्रंथ हैं और किस भाषा में लिखे गए हैं? बौद्ध धर्म के और पाली भाषा में लिखे गए हैं। भारतीय प्रायद्वीप का नाम क्या है? दक्कन का पठार। गुजरात से गोवा तक समुद्री तट क्या कहलाता है? कोंकण। अंडमान निकोबार किस, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? 324। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कौन से शब्द प्रस्तावना में जोड़े गए हैं? धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी। एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सचिव एवं वित्त के, वित्त मंत्रालय के। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि हो सकती है छह मास की। ऋतुसंहार, कुमार संभव, रघुवंशम किसकी रचना है? कालिदास की। अजंता और एलोरा की गुफाएँ कहाँ हैं? औरंगाबाद, महाराष्ट्र में। महाबलीपुरम के रथ मंदिर किसने बनवाए थे? पल्लव राजा नरसिंहवर्मन ने। भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर वन है? उन्नीस प्रतिशत। जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? नैनीताल के पास, Uttarakhand. Birdie eagle bogey par tee hole in one शब्द किस खेल से संबंधित है? गोल्फ से।
सांभर झील जिससे नमक बनता है किस राज्य में है? राजस्थान। गुलाम वंश का शास गुलाम वंश का कौन सा शासक चौगान पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर मृत्यु को प्राप्त हुआ? कुतुबुद्दीन ऐबक। गीत गोविंद किसने लिखी? जयदेव ने। खजुराहो के मंदिर किस वंश के शासक ने बनवाए? चंदेल ने। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की थी? तेरह सौ छत्तीस में हरिहर और बुक्का ने। घना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? भरतपुर, राजस्थान। भारत में जंगली गधे कहाँ पाए जाते हैं? कच्छ के रण गुजरात में। मीन कैफ मेरा संघर्ष किसकी जीवन है? ओल्ड हिटलर की, ओल्डफ ओल्ड हिटलर की। दास कैपिटल किसकी रचना है? कार्ल मार्क्स की। महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को कब लूटा? एक हजार पच्चीस ईस्वी में। कौन सा अभ्यारण्य एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है? काजीरंगा अभ्यारण्य असम में है। रिपब्लिक पुस्तक किसने लिखी? प्लेटो ने। तैमूर लंग ने दिल्ली को कब लूटा? तेरह सौ अंठानवे में। ओलंपिक खेलों में हॉकी कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ अट्ठाईस एम्स एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में। शेरशाह सूरी को कहाँ दफनाया गया? सासाराम बिहार में। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? जेम्स चैडविक ने। परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? भारी पानी और ग्रेफाइट का। विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। एनसीसी की स्थापना किस वर्ष हुई? 1948 में। अमजद अली खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? सरोद। भारत का सबसे ऊँचा जलप्रपात कौन सा है? जोंग या गोरसप्पा, जो शरावती नदी पर कर्नाटक में है। भारत का सबसे भारत का सबसे ऊँचा जलप्रपात कौन सा है? जोंग या गोरसप्पा, जो शरावती नदी पर कर्नाटक में है। चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी कितनी है? अड़तीस तीन लाख पचासी हजार तीन लाख पचासी हजार किलोमीटर। विश्व का सबसे कम जनसंख्या वाला देश कौन सा है? Vatican City. भारत में सोने की खान कहाँ स्थित है? कोलार, कर्नाटक में। भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं? बारह। सूर्य का प्रकाश चंद्रमा से पृथ्वी तक पहुँच सूर्य का प्रकाश चंद्रमा से पृथ्वी तक पहुँचने में कितना समय लेता है? एक पॉइंट थ्री सेकेंड। पन्ना मध्य प्रदेश की खाने किसके लिए प्रसिद्ध है? हीरा। नील नील नदी का उपहार कौन सा देश कहलाता है? मिस्र। जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा किसने दिया? अटल बिहारी वाजपेयी ने। घाना देश का पुराना नाम क्या है? Gold Coast. उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तबला। अमेरिका की खोज किसने की? चौदह सौ बानवे में क्रिस्टोफर कोलंबस ने।
वंदे मातरम को सर्वप्रथम सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया? अठारह सौ छियानवे में। सापेक्षता का सिद्धांत किसने खोजा था? एल्बर्ट आइंस्टाइन ने। वायुयान की खोज किसने की? ओलिवर और विलिवर राइट्स बंधु ने। प्रथम हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? डॉक्टर क्रिश्चियन बोनार्ड ने दक्षिण अफ्रीका में। सात पहाड़ियों का नगर कौन कौन सा कहलाता है? रोम। शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया? 22 मार्च उन्नीस को। रेडियम की खोज किसने की? पियरी और पियरे और मैडम क्यूरी ने। कितनी ऊंचाई पर जाने से तापमान एक डिग्री सेल्सियस की कमी होती है? एक सौ पैंसठ मीटर। किस ग्रह के चारों ओर वलय है? शनि। विश्व में सर्वाधिक शाखाओं वाला बैंक कौन सा है? भारतीय स्टेट बैंक। सफेद हाथी का देश कौन सा है? थाईलैंड। कंगारू किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? ऑस्ट्रेलिया। सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध किस आंदोलन से है? चिपको आंदोलन से। सन सन अठ सन 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? चित्तरंजन दास, मोतीलाल नेहरू ने। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी कब दी गई? 23 मार्च 1931 को। माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले कौन चढ़ा? तेंजिंग नोर्गे भारत के और एडमंड हिलेरी न्यूजीलैंड के। पद्मावत की रचना किसने की? मलिक मोहम्मद जायसी ने। अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे? वाशिंगटन। जर्मनी का एकीकरण किसने किया था? बिस्मार्क ने। सोजे वतन पुस्तक किसने लिखी? मुंशी प्रेमचंद्र ने। अलीगढ़ आंदोलन किससे संबंधित है? सर सैयद अहमद खान से। मुगल बादशाह ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखाने लगाने की इजाज़त दी। जहांगीर ने। भारत में पुर्तगालियों का प्रथम व्यापार केंद्र कौन सा था? गोवा। भारत में पुर्तगालियों का प्रथम व्यापार केंद्र गोवा था। किस पर्व वाले दिन अठारह सौ तिरासी में स्वामी दयानंद की मृत्यु हुई थी? दिवाली। कादम्बरी किसकी रचना है? बाणभट्ट की। भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? अरुणाचल प्रदेश। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन। पेंसिल की लीड किसकी बनी होती है? ग्रेफाइट की। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? ब्राह्मी लिपि में। रिवर्स फ्लिक रिवर्स फ्लिप का संबंध किस खेल से है? हॉकी से है। शुष्क सेल में क्या होता है? Ammonium chloride. मानस अभ्यारण्य किस राज्य में है? असम। विश्व में सबसे बड़ा डाक तंत्र किस देश का है? भारत का। लाल त्रिकोण किसका प्रतीक है? परिवार नियोजन का। श्रीनगर की स्थापना किसने की? अशोक ने।
गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ? तीन मार्च 1931 को। भारतीय संघ का राष्ट्रपति किसके परामर्श से कार्य करता है? प्रधानमंत्री। गंधक के साथ रबड़ को गर्म करने की क्रिया क्या कहलाती है? वल वल्कनीकरण। पश्चिमी और पूर्वी घाट किन पहाड़ियों में मिलते हैं? नीलगिरी। जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में अंतरिम सरकार का गठन कब हुआ? सितंबर 1946 में। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? 22 गज या छाछठ foot. Motilal Nehru sports school Haryana कहाँ स्थित है? राई सेनापति सोनीपत में। भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु कहाँ हुई थी? ताशकंद में। कालिदास ने किस भाषा में रचनाएं की थी? संस्कृत। 12 मार्च 1940 को जालियांवाला बाग हत्याकांड कराने वाला माइकल ओ डायर ने की, की किसने लंदन में हत्या की थी? उधम सिंह ने। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? महात्मा ज्योतिबा फूले ने। टोडा जनजाति किस राज्य में निवास करती है? तमिलनाडु। हरियाणवी भाषा की पहली फिल्म कौन सी है? चंद्रावल। असम का पुराना नाम क्या है? कामरूप। प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ? सन उन्नीस सौ तिहत्तर में। प्याज लहसुन में गंध किस तत्व के कारण होता है? सल्फर के कारण। केंद्र राज्य संबंधों के अध्ययन हेतु कौन कौन सा आयोग गठित किया गया? सरकारिया आयोग। नई दिल्ली का वास्तु वास्तुकार कौन था? एडविन लुटियन इंग्लैंड। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच ग्रहों के समान चक्कर लगाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं? क्षुद्र ग्रह। पृथ्वी पर दिन रात बराबर होते हैं भूमध्य रेखा पर। मीनाक्षा मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? मदुरै, तमिलनाडु में। संसार में सर्वाधिक दूध उत्पादन किस देश में होता है? भारत में। पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है? रेबीज या हाइड्रोफोबिया। दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? अनाईमुदी। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? नर्मदा। तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के तट का क्या नाम है? कोरोमंडल। वीडियो अच्छी लग रही है तो please like, share and subscribe my channel. नीली क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? मत्स्य पालन से। भारत में सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन किस राज्य में होता है? गुजरात। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? लेह, जम्मू कश्मीर। कौन सा ग्रह पृथ्वी की जुड़वा बहन कहलाती है? शुक्र। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन कहलाते हैं? डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग। दलदली भूमि में कौन सी गैस निकलती है? मीथेन। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरॉल।
उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के रिसाव से हुई थी? Methyl isocyanate. Swaraj शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? महर्षि दयानंद ने। विलय की नीति किसने लागू की? लॉर्ड डलहौजी ने। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई? 1906 में। केसरी और मराठा अखबारों का संपादन किसने किया? बाल गंगाधर तिलक ने। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? लॉर्ड कैनिंग। टोडरमल का संबंध किस क्षेत्र से था? भू राजस्व। महाराणा रणजीत सिंह की राजधानी कौन सी थी? लाहौर। पोलियो का टीका किसने खोजा था? जोनास सॉल्क ने। कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में किस जैन संत की विशाल प्रतिमा है? गोमतेश्वर की। पंचायत सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए 21 वर्ष। संसार में सर्वाधिक पानी की मात्रा किस नदी की है? अमेजन की। जून सितंबर के दौरान तैयार होने वाली फसलें कौन सी है? खरीफ। चंडीगढ़ में प्रसिद्ध रॉक गार्डन किसने बनवाया? नेक चंद ने। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वाशिंगटन डीसी में। संसार में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सुपीरियर झील। योगेश्वर दत्त सुशील कुमार का संबंध किस खेल से है? कुश्ती से। प्रथम स्वाधीनता संग्राम के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। स्वतंत्रता के बाद देशी रियासतों के एकीकरण के लिए कौन उत्तरदायी थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता था? खान अब्दुल गफ्फार खां। कूका आंदोलन किसने चलाया? गुरु राम सिंह ने। 1815 ईस्वी में कलकत्ता में किसने आत्मीय सभा की स्थापना की? रा, राजा राम मोहन राय। शिवाजी के मंत्रिमंडल का क्या नाम था? अष्टप्रधान। गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवा दी? औरंगजेब ने। शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज महल की याद में कौन सा स्मारक बनवाया था? ताजमहल। किस मुगल बादशाह के शासनकाल में चित्रकला अपनी चरम चरम सीमा पर पहुँच गई? जहांगीर के। सिख जहांगीर के सिख धर्म के गुरु गुरु की जहांगीर ने हत्या करवा दी गुरु अर्जुन देव की। हुमायूं नामा पुस्तक की रचना किसने की थी? गुलबदन बेगम ने। किसने अपनी विजयों के उपलक्ष्य में चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण कराया? राणा कुंभा ने। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त ने। जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? पुरी उड़ीसा में। तराइन का प्रथम युद्ध किस के किस किस के बीच और कब हुआ? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच 1911 में। शून्य की खोज किसने की? आर्यभट्ट ने। सिकंदर किसका शिष्य था? अरस्तु का। सिकंदर का सेनापति कौन था? सेल्यूकस निकेटर।
गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? श्रीगुप्त। कुंभ के मेले का शुभारंभ किसने किया? हर्षवर्धन ने। किस एक स्थान पर कुंभ का मेला कितने वर्ष बाद लगता है? बारह वर्ष। भारत में कितने स्थानों पर कुंभ का मेला लगता है? चार। पहला हरिद्वार गंगा नदी किनारे, इलाहाबाद गंगा और यमुना के संगम पर, उज्जैन शिप्रा नासिक उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे और नासिक गोदावरी नदी के किनारे। अजंता की गुफाओं में चित्रकारी किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से। तेलंगाना राज्य की राजधानी कौन सी है? हैदराबाद। कौन सा नगर दस वर्षों तक तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों राज्यों की राजधानी रहेगा? हैदराबाद। भारत में कितने पिन कोड हैं? नौ। भारत में डाक सूचकांक प्रणाली पिन कोड प्रणाली का भारत में डाक सूचकांक प्रणाली पिन कोड प्रणाली का शुभारंभ कब हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर में। भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक उपक्रम कौन सा है? भारतीय रेल। भारत और पाकिस्तान के बीच चलने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? समझौता व थार एक्सप्रेस। भारत में प्रथम विद्युत रेल कब चली? 1925 ईस्वी में डेक्कन क्वीन। भारत में कुल रेल मार्ग की लंबाई कितनी है? तिरसठ हजार नौ सौ चौहत्तर किलोमीटर। भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? पीर पंजाल, जम्मू कश्मीर में। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? लद्दाख। कौन सा महाद्वीप पूर्णतः हिमाच्छादित बर्फ से ढका है? अंटार्कटिका। पृथ्वी तल पर कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार विस्तार पाया जाता है? उनतीस पॉइंट दो। भारत व बांग्लादेश के बीच विवाद किन द्वीपों पर है? कच्चा तीवू द्वीप और न्यूमूर द्वीप। भारत का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। भारत के मानक समय और ग्रीनविच समय में कितना अंतर है? साढ़े पाँच घंटे का। भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। भारत की सबसे लंबी सुरंग पीर पंजाल सुरंग किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर में। भूवैज्ञानिकों के अनुसार आज हिमालय पर्वत है। भूवैज्ञानिक के अनुसार आज जहाँ हिमालय पर्वत है वहाँ पहले क्या था? टिथिस नामक सागर। भारत में सर्वप्रथम किस स्थान पर राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया? Jim Corbett National Park Nainital Uttarakhand में। कौन सा अभयारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? पेरियार केरल में है। लाहौर दिल्ली बस सेवा क्या कहलाती है? सदा सदा ए सरहद। कोयला की सर्वोत्तम किस्म कौन सी होती है? एंथ्रेसाइट। सिंधु घाटी की सभ्यता में एक बड़ा स्नान घर कहाँ मिला? मोहनजोदड़ो में। ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम के सूत्रधार कौन थे? डॉक्टर वर्गीस कुरियन। रबी की फसलों की बुआई कब की जाती है? अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर में।
भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई? अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। फुटबॉल का ब्लैक पर्ल काला हीरा किसे कहा जाता है? पेले को। किस खेल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है? बास्केटबॉल को। भारतीय राष्ट्रीय राज्य भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम माना जाता है। मणिपुर। गैम गैमीबट शब्द किस खेल से जुड़ा है? शतरंज। क्रिकेट पिच पर पंपिंग क्रीज और पंपिंग क्रीज और स्टंप के बीच की दूरी होती है चार फुट की। चार फुट की। सिली पॉइंट किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से। किस देश की टीम ने फुटबॉल का विश्व कप पाँच बार जीता है? ब्राजील ने। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कौन सा था? अप्सरा। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? त्रिवेंद्रम में। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देहरादून में। अंटार्कटिका में प्रथम भारतीय अस्थायी प्रयोगशाला को क्या नाम दिया गया? दक्षिण गंगोत्री। इलिसा परीक्षण किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? एड्स के लिए। हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का, का कैसा रंगा होता है? नारंगी। खुर खुरपका व मुंहपका रोग किन किन में पाया जाता है? गाय और भैंस में। सूचना की उस सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं जिसे कंप्यूटर समझ और प्रोसेस कर सकता है? बिट। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय जनसंख्या कुल जनसंख्या के कितने प्रतिशत थी? सत्ताईस पॉइंट अठहत्तर। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार पुरुष स्त्री अनुपात लिंगानुपात कितना है? नौ सौ चालीस। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं के प्रति हजार पुरुष पर अनुपात लिंग सबसे कम है? हरियाणा। 2011 के जनसं जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व अधिकतम है? बिहार। तेल और प्राकृतिक गैस आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? देहरादून। भारत का अनुसंधान केंद्र हिमाद्री कहाँ स्थित है? अंटार्कटिक क्षेत्र में। राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? कोलकाता। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया है? सच्चिदानंद सिन्हा को। भारत में औसतन वर्षा कितनी होती है? एक एक सौ अट्ठारह सेंटीमीटर। दक्षिण पश्चिम मानसून किस राज्य में सबसे पहले प्रवेश करता है? केरल में। दूरदर्शन से रंगीन प्रसारण कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ बयासी में। विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? पांडा। विश्व के सबसे बड़े कंप्यूटर नेटवर्क का नाम क्या है? इंटरनेट। ईमेल के जन्मदाता कौन है? Ray Tomlinson. World wide web के आविष्कारक कौन है? Tim one Tim Berners Lee.
एचटीटीपी का पूर्ण रूप क्या है? Hyper text transfer protocol. Deepika Kumari का संबंध किस खेल से है? तीरंदाजी से है। भारत में करेंसी नोट पर उसका मूल्य कितनी भाषाओं में लिखा होता है? सत्रह। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? कार्ल मार्क्स ने। समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा किस किस क्रांति की देन है? फ्रांस की क्रांति की। एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? मैग्सेसे पुरस्कार को। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी है? सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सीपीयू का पूरा नाम क्या है? Central processing unit. सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? आठ। जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है तब कौन सा ग्रहण लगता है? सूर्य ग्रहण। जल का शुद्धतम रूप कौन सा है? वर्षा का जल। भारत में किस प्रकार का, किस प्रकार के विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन होता है? ताप विद्युत। रेडियो तरंगें वायुमंडल की किस सतह से परिवर्तित होती हैं? आयन मंडल। हवाई जहाज वायुमंडल की किस परत से उतरते हैं? समताप मंडल। क्षोभ मंडल की धरातल से अधिकतम ऊंचाई कितनी होती है? 18 किलोमीटर। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून किन महीनों में सक्रिय रहता है? जून से सितंबर। प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की? आत्माराम पांडुरंग ने। कोलकाता में मिशनरी ऑफ चैरिटी संगठन की स्थापना किसने की थी? मदर टेरेसा ने। लेडी विद द लैम्प के नाम से कौन प्रसिद्ध है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने। कौन सी गैस जलने में सहायक है? ऑक्सीजन। वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग उनतीस किलोमीटर ऊंचाई तक पाया जाता है? संतानवे प्रतिशत। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? चर्बी युक्त कारतूस। सन 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? आगा खां और सलीमुल्लाह खां ने। भारत में डाक टिकट पहली बार कब चली? अठारह सौ चौवन में। बंगाल, बिहार और उड़ीसा में अस्थायी बंदोबस्त कब और किसने लागू किया? सन उन्नीस सौ तिहत्तर में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में किसके बीच लड़ी गई? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। किस मुगल बादशाह की मृत्यु दिल्ली में पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिर के हुई थी? हुमायूं की हुई थी। अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा किस उपलक्ष्य में बनवाया था? गुजरात विजय के। भू राजस्व की दसाला पद्धति किसने लागू की? अकबर ने। औरंगाबाद में ताजमहल की प्रतिकृति किसने बनवाई थी? औरंगजेब ने। लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? अरब प्रायद्वीप। पश्चिमी घाट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? सह्याद्री।
तंबाकू के धुएँ में कौन सा हानिकारक तत्व पाया जाता है? निकोटीन। राष्ट्रपति का अध्यादेश कितने समय के लिए लागू रहता है? छः माह का। मौसमी गुब्बारों में किस गैस का प्रयोग होता है? हीलियम। मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन सा अंग करता है? तिल्ला, तिल्ली, प्लीहा या स्प्लीन, कुछ भी बोल सकते हैं। गाय के दूध का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? कैरोटीन के कारण। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को। भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? मैडम भीकाजी कामा ने। सन 1815 में आत्मीय सभा का गठन किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने। चाबी चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? स्थितिज ऊर्जा। प्रतिरोध का मात्रक कौन सा है? ओह, ओम। फ्यूज की तार किस पदार्थ की बनी होती है? टीन और शीशे की। मिश्र, टीन और शीशे की मिश्र धातु से। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने। गुरुत्वाकर्षण के नियम किसने बनाए? न्यूटन ने। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? ऑटो हान ने। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली किस धातु से बनाई जाती है? नाइक्रोम से। हेमाइट और मैग्नेटाइट किसके अयस्क हैं? लोहे के। कार की बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति किस वर्ष लागू हुई? 1971 में। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले ने। खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? मौला, मौलाना मोहम्मद अली ने। किस घटना के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि लौटा दी थी? जालियांवाला बाग हत्याकांड कांड के बाद। विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? टोक्यो। सफेद रक्त सफेद रक्त कण डब्ल्यूबीसी का कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना। अर्थशास्त्र का जनक कौन कहलाता है? एडम स्मिथ। बीजक किसकी रचना है? संत कबीरदास की। ये आज का हमारा लास्ट पेपर है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो please like share and subscribe my channel. एक वीडियो को बनाने में बहुत टाइम और मेहनत लगते हैं। आई होप आप अच्छे से समझ रहे हैं, आप खुद एक स्टूडेंट हैं। विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? टोक्यो। सफ़ेद रक्त कण डब्ल्यूबीसी का कार्य है रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाना। अर्थशास्त्र का जनक कौन कहलाता है? एडम स्मिथ ने। बीजक किसकी रचना है? संत कबीरदास की। चांद बीबी कहाँ इस कहाँ की शासक थी? अहमदनगर की। इंटरनेट द्वारा संदेश भेजना क्या कहलाता है? ईमेल। मैराथन दौड़ की दूरी कितनी होती है? बीस से छब्बीस से तीन सौ पचासी गज। समुद्री जल से शुद्ध जल किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? आसवन विधि द्वारा। तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? झेलम पर। लोकसभा की बैठक आयोजित करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति कोरम क्या है? एक बटे दस। भारत में कौन सी जलवायु पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? काली मिट्टी को। लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण। भारत में कितने प्रकार के, भारत में कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर खेती होती है? इक्यावन प्रतिशत। भारत के पूर्वोत्तर के राज्यों में जंगलों को काट कर जो खेती की जाती है वह क्या कहलाती है? झूम खेती। भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? कर्नाटक। टेस्ट मैचों में भारत की पहल भा, भारत की और पहला शतक किसने लगाया था? लाला अमरनाथ ने। वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो please like share and subscribe my channel. एक वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.